हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NCERT के इंटरैक्टिव लाइव सेशन में। मैं हूं आपके साथ शिवानी झा और इस वक्त आप हमसे जुड़ चुके हैं ई विद्या के चैनल नंबर 9 पर। बच्चों, आज जो हम आप सभी के लिए टॉपिक लेकर के आए हैं वो है कक्षा 9 के बच्चों के लिए, जिसका टॉपिक रहने वाला है Food Security in India. आपको अगर बताएं तो Food Security की हम बात करते हैं तो आजकल फूड हर किसी की नीड है, चाहे वो इंसान हो चाहे वो जानवर हो, कोई भी हो, बिना खान पीन के कोई भी नहीं रह सकता है। तो यहाँ पर आज हम जानने वाले हैं कि आखिर Food Security होता क्या है और इसके लिए आखिर किन-किन लोगों तक ये पहुँच पाता है, क्या जो फूड आप लोगों तक हम तक हम तक जो पहुँचता है क्या वो न्यूट्रिशियस होता है, क्या उसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं और कितना ज़रूरी होता है। और इसको समझाने के लिए यहाँ पर आज स्टूडियो से हमारे साथ एक एक्सपर्ट भी जुड़ी हुई हैं। लेकिन आपको ये भी बताना चाहूँगी कि अगर आपको इस सत्र से जुड़ा कोई भी क्वेरी या फिर डाउट आता है तो आप हमसे पूछ भी सकते हैं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट नंबर है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप चाहें तो आप अपने क्वेरी और डाउट को हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot in. तो चलिए फिर बिना किसी देरी के सबसे पहले आज जो एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ी हुई हैं हम उनका welcome कर लेते हैं। हमारे साथ जुड़ी हैं मिसेस पूजा गोयल मैम। तो बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका हमारे सेशन में।
नमस्कार मैम।
आपको बच्चों बताना चाहेंगे कि पूजा मैम जो है ये former PGT economics modern school Barakhamba road Delhi से हैं, जो हमारे साथ आज जुड़ी हुई हैं। तो आज जिस तरीके से मैंने आपको बताया Food Security in India, हम इसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो आइए मैम से तो पहले हम यही जान लेते हैं कि मैम Food Security क्या है और इसका मतलब क्या है, और साथ ही आप इसको एग्जाम्पल्स के थ्रू बताइए जो बच्चे इजीली समझ पाए इसको।
बेसिकली ये क्लास 9 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है Food Security in India. तो Food Security हर इंडिविजुअल की नीड है कि आज के टाइम में हम जीविका अपनी चलाते हैं, लाइवलीहुड चलाते हैं, जो अर्न करते हैं किसके लिए करते हैं, खाने को आ, कमाने के लिए। अब एक हर घर में, हर जो एक हाउस होल्ड है, हर घर में क्या चाहिए, खाना इज़ अ नेसेसिटी हम कह सकते हैं, चाहे वो गरीब है, चाहे वो अमीर है, चाहे वो कोई भी इंसान है।
कैमरा
तो इसमें हर इंसान की खाना मिलना मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपने पैसे तो कमा लिए, उस पैसे को बाज़ार में जाकर आपको देना है और क्या लेना है, खाना लेना है। खाना in the sense rice, wheat, जो कि आपकी बेसिक नीड है। तो आज इस चैप्टर के अंदर हम Food Security in India के बारे में, हम बेसिकली इंडिया के बारे में ही पढ़ेंगे क्योंकि हमारी कंट्री कौन सी है, भारत।
तो Food Security का मतलब होता है that is availability of food and one can access to it, मतलब कि हर इंसान उसको ले सकता है, खरीद सकता है। तो हर एक जो हाउस होल्ड है, a household is considered food secure when its occupants do not live in hunger और फियर इन स्टार्वेशन। तो बेसिकली कोई भी इंसान फूड को अवेल कर सकता है, उसको पा सकता है, जब उसको इस बात का डर नहीं है कि मेरा बच्चा जो है वो कहते हैं भूख के मारे मर जाएगा, या फिर कहते हैं भूखमरी के कारण, या फिर कोई ऐसी आपदा आ गई कि ड्रॉट के कारण या फिर फेमाइन के कारण वो मर जाएगा, उसे फूड, फूड के, अ, बिना वो मर रहा है, कोई डिजीज़ की वजह से नहीं बट भूखमरी की वजह से।
जी।
तो Food Security का मतलब क्या होता है? Availability, accessibility and affordability of food to all the people at all times. All times का मतलब है कि चाहे वो ड्रॉट का हो, फेमाइन हो, गवर्नमेंट को ऐसे इंतजाम करने होते हैं। जैसे कि आप सबको मालूम है कोविड नाइन्टीन आया तो गवर्नमेंट ने, सरकार ने क्या किया, फूड उस टाइम पे जो फार्मर्स थे वो तो, अ, रूरल एरियाज में थे, पर जो अर्बन वो क्वारंटाइन हो गए थे रू-, घर के अंदर। तो जो बेचारे जो अर्बन एरियाज़ में जो फा-, जो लोग रह रहे थे वो अपने गांव में चले गए थे। तो कैसे कहते हैं जो रूरल अर्बन पुअर है उनको खाना कैसे मिलेगा? तो गवर्नमेंट ने कहते हैं राशन शॉप्स के थ्रू उनके घर घर जाकर जो है खाना भिजवाया था। That is food security in India.
Okay, तो मैम अगला क्वेश्चन जिस तरीके से मेरा आपसे रहने वाला है, हमने Food Security की बात कर ली, अब इसमें मेजर डायमेंशंस क्या होते हैं कि Food Security हम उस पर अगर बात करें तो?
हाँ देखिए, तीन मेन डायमेंशंस होते हैं Food Security के। पहला है availability of food.
Ji.
Availability of food का मतलब होता है कि जो पू-, पूरी हमारी कंट्री है, अब आपको पता है 29 स्टेट्स हैं, तो 29 स्टेट्स में, 28 स्टेट्स में आपको और 7 यूनियन टेरिटरीज हैं, तो फूड के पूरी कंट्री में, सारी स्टेट्स में और सारी यूनियन टेरिटरीज में it must be available. Food import, food import का मतलब होता है कि हम कहते हैं पूरी कंट्री से दूसरी कंट्री के अंदर हम फूड को, आ, मंगवा रहे हैं पैसों से। And the previous year stock जो गवर्नमेंट जो है अपनी ग्रेनरीज में अपने स्टॉक के पास अपनी वेयर हाउसेज में रखती है। तो फर्स्ट डायमेंशन हुआ अवेलेबिलिटी ऑफ फूड। सेकंड हमारा डायमेंशन होता है एसेसिबिलिटी। एसेसिबिलिटी का मतलब क्या होता है कि food is within the reach of every person. अगर हम एक बेसिक कमोडिटी की मैम बात करते हैं, अगर कि हम बात कर रहे हैं अनियन की, अगर वो हंड्रेड रुपीज़ पर केजी हो जाता है तो क्या एक नॉर्मल इंसान, क्या एक रिक्शा पुलर क्या उसको परचेज कर पाएगा?
नहीं।
नहीं। और एक दैट इज बेसिक नीड है वो उसकी, तो it must be accessible to all the people. And third dimension is affordability. Affordability का मतलब है कि हर इंसान के पास इतने पैसे होने ही चाहिए, it must be enough money to buy that food like rice, wheat, potatoes, जितने भी वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, nutritious food to meet the daily one's dietary needs.
ओके, तो मैम नेक्स्ट हम आपसे जानना चाहेंगे कि अब आप किस टॉपिक के ऊपर, मतलब क्या आपका स्लाइड है जिस पर आप बच्चों को बताना चाहेंगी?
जी आ, मैं ये बात आ, बताना चाहूँगी कि how is food security affected during a calamity. कोई भी एक क्लैमिटी हो जाती है, अगर हम बात करें अभी कोविड नाइन्टीन की या ड्रॉट पड़ जाता है या फिर कोई फेमाइन हो जाती है, जैसे कि हम बात करते हैं फेमाइन ऑफ बंगाल जो 1943 में हुआ था और जिसमें 30 लाख पीपल मर गए थे because of that famine. Famine की अगर ड्रॉट कोई आ, होता है या फिर फेमाइन होता है तो क्या होता है, what how it affected the food security. तो बेसिकली हम बात करेंगे कि जो अगर ड्रॉट हुआ है, अब ड्रॉट के का मतलब होता है सूखा पड़ना। अब बारिश नहीं हो रही है और जो बेचारे फार्मर्स हैं वो वेट कर रहे हैं, बारिश नहीं हो रही है और फसल नहीं उग रही है।
जी।
फसल नहीं उगेगी तो प्रोडक्शन नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं होगा तो उससे क्या होगा, जो प्रोडक्शन है वो किसी को राइस कोई उगा ही नहीं पा रहा है because of the drought. Now what is happen, there will be a shortage of food in all the affected area. अब शॉर्टेज ऑफ फूड जैसे ही होगी, प्राइसेस क्या हो जाएंगे, हाई हो जाएंगे। अब रिच पीपल तो उसे हंड्रेड रुपीज़ पर केजी है तो वो खरीद सकते हैं, पर क्या जो गरीब आदमी है वो और जो मिडिल क्लास आदमी है वो तो खरीद ही नहीं सकता। तो that is why कुछ पीपल जो हैं, कुछ लोग उसको अफोर्ड नहीं कर सकते and that leads to food insecurity. और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो बोर्ड एग्जाम्स में आता भी है that child has to write कि famine of Bengal that is in 1943।
Okay, तो मैम ने ये बंगाल का बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको बताया Food Security का। तो चलिए अब इसी के साथ हम अगले अपने नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। तो मैम नेक्स्ट टॉपिक क्या होने वाला है अब?
मैम हंगर की बात करेंगे अब हम कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जो Food Security का पार्ट होता है हंगर, भूख से मर जाना, फूड इनसिक्योरिटी, कि आप मतलब कि बहुत ही दुर्दशा की बात होती है किसी भी कंट्री के लिए कि लोग जो हैं भूख से मर रहे हैं।
ओके,
तो food insecurity, the attainment of food insecurity involves eliminating current hunger and reducing the risk of future hunger. कि आज के हंगर को तो गवर्नमेंट को मिटाना ही मिटाना है, साथ में उसको फ्यूचर के लिए भी रखना है। तो क्या क्या गवर्नमेंट ने स्ट्रैटेजीज की Food Security के लिए? तो पहला हम एग्जाम्पल लेंगे ma'am green revolution. Green revolution एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन था, हम कह सकते हैं हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर में, जो 1968 में आ, हुआ था और उसके अंदर एच वाई वी सीड्स का कहते हैं फार्मर्स के लिए यूज़ किया गया था, specially H Y V seeds, fertilizers, then बहुत सारे कहते हैं हमारे पेस्टिसाइड्स और मोस्ट इंपॉर्टेंट इरिगेशन फैसिलिटीज़। उसकी वजह से हमारी कंट्री में क्या हुआ, इन द हम ये नहीं कह सकते कि कहते हैं कुछ ही स्टेट्स में इसका प्रोडक्शन बहुत अच्छा हुआ था, जैसे पंजाब, हरियाणा, और प्रोडक्शन किसका हुआ था, वीट एंड राइस। तो हम इसमें बात करेंगे कि जो green revolution is a very successful revolution in India and अभी तक हम कह सकते हैं कि we are self sufficient in the production of rice and wheat. So अगर हम बात करें तो इसलिए हम इंदिरा गांधी जी ने उस टाइम पे एक स्टैम्प भी निकाली थी, उसमें ग्रीन वीट रेवोल्यूशन के नाम से इन जुलाई 1968। तो अगर हम बात करें तो प्रोडक्शन ऑफ वीट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ था, I can say many time four, five times four कहते हैं इंक्रीज हुआ था production of wheat in the states of Uttar Pradesh and Madhya Pradesh. और राइस का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ था, you can say five times West Bengal and Uttar Pradesh. So इस वजह से जहां हमारी कंट्री इंपोर्ट कर रही थी food grains, so now India started to export the food grains. Self sufficient तो हम हो ही गए, साथ के साथ हम we are exporting to the other countries.
Okay okay, तो मैम अब जिस तरीके से आपने हंगर की बात की, अभी बच्चों को बताया हंगर के बारे में, तो अब हम जानेंगे कि मैम इसमें क्रॉनिक और सीजनल हंगर क्या होता है, तो इसके बारे में बताइए।
हाँ जी मैम, क्रॉनिक और there two types of hunger हम बात करेंगे, क्रॉनिक हंगर की और एक हम बात करेंगे सीजनल हंगर की। क्रॉनिक हंगर होता है बेसिकली जब एक, एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं, एक परिवार है, ठीक है। अब आ, अगर गांव में देखेंगे अभी भी परिवार बहुत बड़े-बड़े होते हैं, वहाँ पे दस-दस बच्चे होते हैं और परिवार बहुत बड़ा होता है और एक ही उनका सोर्स ऑफ इनकम होता है, वो होता है उनकी खेती, एग्रीकल्चर करना। तब एग्रीकल्चर कर रहे हैं तो और उसके अंदर है डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट, ज़रूरत से ज़्यादा लोग उस खेती में काम कर रहे हैं जबकि आवश्यकता नहीं है। तो क्रॉनिक हंगर का मतलब होता है कि उनको प्रॉपर डाइट नहीं मिल रही है in terms of quality and quantity, तो उसको हम क्या बोलेंगे, क्रॉनिक हंगर। पीपल जो है सफ़र करते हैं क्योंकि पास उनकी लो इनकम होती है और वो सफिशिएंट फूड नहीं बाय कर सकते for their survival.
Okay
That is the meaning of chronic hunger. Now second is seasonal hunger. Seasonal hunger basically food growing और हार्वेस्टिंग। जैसे कि आप जानते हैं जो एग्रीकल्चर सेक्टर है दैट इज सीजनल ऑक्यूपेशन है कि छः महीने तो खेती होगी, छः महीने वो खाली बैठे रहते हैं क्योंकि पास उनके पास कुछ भी दूसरा काम करने के लिए नहीं होता है, इसलिए हम बोलते हैं सीजनल हंगर। अभी प्रेवलेंट कौन से एरियाज़ में होते हैं? रूरल एरियाज़ में सबसे ज़्यादा प्रेवलेंट होते हैं क्योंकि जो नेचर है एग्रीकल्चर सेक्टर का वो क्या है, सीजनल। और अर्बन एरियाज़ में हम बात करें तो कैजुअल लेबरर्स, कैजुअल लेबरर्स वो होते हैं जो दिहाड़ी पे काम करते हैं, डेली वेज, डेली वेजेस पे जो काम करते हैं, डेली लेबरर्स की बात हम बात करते हैं, वो होते हैं। तो ये हुआ difference between chronic and seasonal hunger.
Okay तो मैम अब नेक्स्ट पे हम बात करें कि ma'am how is food security ensured in India, अगर हम इंडिया की बात करें तो।
देखिए, अब गवर्नमेंट ने बहुत सारे ऐसे तरीके कहे हैं Food Security में, जैसे बफर स्टॉक गवर्नमेंट के पास बहुत सारा है क्योंकि वो एमएसपी प्राइस पे, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे फार्मर्स के पास जाते हैं at the time of sowing season और वो खरीद के अपने बफर स्टॉक रख लेते हैं एट द टाइम वो की यूज़ करें, जैसे कोविड एटीन, कोविड नाइन्टीन में उन्होंने यूज़ किया, फेमाइन में, ड्रॉट में, देन सुनामी में, there many example you can see. Then FCI जो है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो है प्रोटेक्ट करता है और क्या कहते हैं उनको आ, उनसे लेकर बफर स्टॉक गवर्नमेंट के पास रखता है, तो that's a very good system. Now public distribution system आप सब जानते हैं, जो नीचे तबके के लोग हैं, गवर्नमेंट ने दो पार्ट्स में डिवाइड डिवाइड करे हुए हैं, APL and BPL, that is above poverty line and below poverty line. तो बिलो पॉवर्टी लाइन के लिए जो लोग हैं वो राशन शॉप्स में जाते हैं और वहाँ पे आराम से they can buy the basically food grains, sugar and kerosene for cooking. तो Food Security अगर हम बात करें मैम, बहुत सारी इसमें क्रिटिसिज्म भी है कि बहुत सारी लॉन्ग क्यूज़ होती हैं और कहते हैं राशन शॉप्स वाले कहते हैं जो मेन शॉपकीपर्स होते हैं उनको सेल आउट कर देते हैं, जो अच्छा स्टॉक होता है पुराना स्टॉक कहते हैं उनके पास रखते हैं। तो खामियां हैं, पर गवर्नमेंट अपनी तरफ से मैं कहती हूँ बहुत अच्छी कोशिश कर रही है कि वो बफर स्टॉक रखती है।
तो मैम अभी आपने एफसीआई के बारे में बताया, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो अब मैम से जानते हैं कि मैम इसकी फंक्शंस क्या होते हैं, क्या काम करता है ये।
ठीक है ma'am, first of all the food corporation में इसका मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताना चाहूँगी कि जो एफसीआई है, सबसे पहले जो एफसीआई है वो मेंटेन करता है बफर स्टॉक। अब बफर स्टॉक एफसीआई कहाँ से लेगा? वो लेता है बफर स्टॉक फार्मर से। तो फार्मर के पास सबसे पहले वो जाएगा जिस टाइम पे जो किसान है वो आ, अपने जो खेती खेत में आ, आ, बीज बो रहे होंगे, उसको हम प्राइस को बोलते हैं एमएसपी प्राइस। तो गवर्नमेंट ने उनसे डिसाइड कर लिया कि आप इस प्राइस पे हमें देंगे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने, और फार्मर्स ने उनको ग्रेन्स दे दिए। जैसे ही फूड कॉर्पोरेशन के पास अपने पास बफर स्टॉक आता है, तो अब आप ये बताइए कि जो सारे स्टेट्स हैं क्या वो इक्वली कहते ग्रो कर रहे हैं फूड ग्रेन्स? नहीं, सिर्फ लिमिटेड स्टेट्स हैं जिनका प्रोडक्शन ग्रीन रेवोल्यूशन बहुत अच्छा हुआ, जिसके हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। पर इनके अलावा जो स्टेट्स हैं, जैसे हम बात करें बिहार, उड़ीसा, हम बात करें दूसरे स्टेट्स की, हिमाचल प्रदेश, वहाँ पे फूड ग्रेन्स कैसे सप्लाई होंगे? तो वहाँ पे जो एफसीआई है वो जो स्टेट्स हैं, दूसरी स्टेट्स हैं, वो इससे किससे कंसल्ट करती है? एफसीआई से कंसल्ट करती है और क्या कहते हैं एफसीआई उनको फूड ग्रेन्स देता है इशू प्राइस पे। अब स्टेट जो है फिर अब स्टेट जो है फेयर प्राइस शॉप्स की तरफ जाती हैं और उनको एलोकेट करती हैं वो फूड ग्रेन्स और डिस्ट्रीब्यूट करती हैं उस इशू प्राइस पे। This is these are the functions of FCI, Food Corporation of India.
Okay, तो मैम नेक्स्ट क्या रहने वाला है जो आप बच्चों को बताएंगे यहाँ पर, वही बताइए अब।
हाँ जी मैम। मैम हम ये बात आ, बताना चाहेंगे कि कहते हैं पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन एक सिस्टम की बात की हमने, उसके बाद है फूड फॉर वर्क प्रोग्राम और उसके बाद है तीसरा हमारा इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज। तो इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज जो गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था, ये गवर्नमेंट का प्रोग्राम है जो क्या प्रोवाइड करता है food, pre school education, primary health care to children under six years of age and their mothers. तो this scheme was launched in 1975 but it was discontinued in 1978 by the government of Morarji Desai and then relaunched by the 10th five-year plan में ये लॉन्च हुआ।
तो जो टेंथ फाइव ईयर प्लान में आपको पता होगा, आंगनवाड़ी का नाम आपने सुना होगा, बहुत सारे सेंटर्स कहते हैं रूरल एरियाज में सेटअप हुए हैं बिकॉज ऑफ दिस ओनली कि फ्रंट लाइन वर्कर्स वहाँ पे काम करें, उनको एजुकेट करें और उनको बताएं, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उनको बताएं कि वो आपको खाने पीने की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि उनको पता ही नहीं है, they are not educated ma'am. तो जो बच्चे हैं वो मैल न्यूट्रिशन है उनका, तो हेल्थ जितने भी हेल्थ कैंप्स हैं वहाँ पे आंगनवाड़ी में उनको बताया जाता है। फूड फॉर वर्क प्रोग्राम की बात करें मैम, तो फूड फॉर वर्क प्रोग्राम जो है amendment that was introduce in 1977-78, और उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, giving food grain instead of wages, कि लोगों को पैसा नहीं देना है, काम के बदले क्या देना है, उनको फूड ग्रेन्स देने हैं। उसके बाद हम बात करेंगे ma'am role of cooperatives in food security. Cooperative जो हैं बेसिकली कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती हैं जो सेटअप करती हैं shops to sell low price goods to poor people. जैसे कि आपने तमिलनाडु में बात करें तो तमिलनाडु में फेयर प्राइस शॉप्स जो हैं that is 94% are being run by the cooperatives. अगर आप दिल्ली में ही देखें, देखें तो Amul, Amul is also cooperative that is supplying the milk. Then आप देख सकते हैं Mother Dairy, that is success story of Gujarat and milk products in Gujarat. तो cooperatives in providing lot of food security at a minimum rate to the poor people, कि कोई भी इजीली एसेस कर सकता है, दूध परचेज कर सकता है, दही परचेज कर सकता है एट अ रीजनेबल रेट्स। ऐसे हम बात करें महाराष्ट्र में तो अकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस, उन्होंने क्या नेटवर्क बनाया, एक एनजीओ बनाई है for setting up grain banks in different regions. Grain banks क्या होते हैं? ग्रेन, जैसे आपने तो बैंक्स ही सुने होंगे अभी तक कि कहते हैं जहाँ पैसे रखे जाते हैं, ये ग्रेन बैंक्स हैं जहाँ पे कि फूड ग्रेन्स रखे जाते हैं। तो that is in Maharashtra Academy of Development Science. It also organizes training and capacity building programs on food security for NGOs.
तो इसके बाद ग्रेन स्टोर, अ, की बात मैम ने यहाँ पे बताई हमको। अब आगे जानते हैं आगे क्या हम पढ़ने वाले हैं इस टॉपिक में। तो आगे क्या मैम इसमें रहने वाला है हमारे लिए?
मैम इसके अंदर uh, अब हम बात कर सकते हैं uh, कि कुछ कुछ प्रोग्राम्स राशन कार्ड जो है जो गवर्नमेंट सप्लाई करती है वो तीन टाइप से करती है। एक होता है एपीएल, बीपीएल और एएवाई कार्ड्स। एपीएल होता है above the line, above poverty line cards, BPL होते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन कार्ड्स और एएवाई होते हैं अंत्योदय अन्न योजना। ये तीन टाइप से कार्ड्स होते हैं जिसमें कि कहते हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी की जो फैमिलीज होते हैं उनके गवर्नमेंट ही उनको सप्लाई करती है कि गवर्नमेंट उनको सप्लाई करती है कहते हैं कार्ड्स, और उस कार्ड्स को आप राशन शॉप पे लेके जाएंगे और उनको फैमिलीज़ को उसके अकॉर्डिंगली उनको वो फूड ग्रेन्स, शुगर और केरोसिन ऑयल मिलेगा। तो जैसे हम देख सकते हैं BPL is below poverty line, तो बीपीएल में BPL cards are provided to the citizens who live below the poverty line and their annual income is less than rupees 10,000. अब आप इमेजिन कीजिए लेस देन 10,000 एनुअली, लोग एक बार में दस हज़ार रुपये खर्च करते हैं और दस हज़ार रुपये पूरी साल की इनकम है, तो बी पी एल कार्ड्स उन लोगों के लिए है बिलो पॉवर्टी लाइन। दूसरा है A P L, that is above poverty line. Above poverty line cards provide होते हैं for the citizens of Uttar Pradesh who are above poverty line and have their annual income above rupees ten thousand, जिनका टेन थाउजेंड से ज़्यादा की इनकम है उनको अबव पॉवर्टी लाइन वाले कार्ड्स इशू करते हैं। नेक्स्ट है अंत्योदय अन्न योजना कार्ड्स। ये जो कार्ड्स हैं ये सिटीजन्स ऑफ उत्तर प्रदेश को ही अलाउ होते हैं, इशू होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा गरीब हैं, दे आर वेरी पुअर, और उनका जो इनकम का सोर्स है वो भी स्टेबल नहीं है।
ओके, तो मैम ये जो आपने कार्ड्स बताए ये भी बहुत अच्छी चीज़ें हैं कि जो है फूड पहुंच सकता है एक पुअर पर्सन के पास भी।
हाँ जी मैम, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हर घर घर में क्या कहते हैं अनाज जो एक बेसिक नीड है at the time of any circumstances, अगर कोई भी सरकार चेंज हो रही है तो कम से कम सरकार के पास इतना बफर स्टॉक होना चाहिए किसी भी आपदा में, किसी भी वॉर कंडीशंस में सरकार क्या कहते हैं अपने सिटीजन्स का फूड सिक्योर कर पाए।
ओके मैम, तो मेरा अगला क्वेश्चन ये रहने वाला है, अभी हमने Food Security की बात की तो इसमें हम ये भी आ जाता है कि जो फूड हम तक पहुंचता है या उन पुअर पीपल के पास पहुंचता है तो हम कैसे जानेंगे कि वो न्यूट्रिशियस है या नहीं है, क्या वो साफ़ सुथरा है या नहीं है, क्योंकि गंदे तरीके का आज जो मिलावट हम बात करते हैं तो मिलावटी वाला खाना भी हम तक बहुत पहुँच रहा है, तो उसका क्या सरकार को ध्यान रखना चाहिए और वो चीज़ें कहाँ से यहाँ पर आती हैं?
देखिए वो चीज़ें कहाँ से आती है वो तो हम नहीं बता सकते कहाँ से आ रही है, वो तो आपको ये देखना सरकार का काम है कि कहते हैं जो सरकार बफर स्टॉक ले रही है फार्मर से वो अच्छी क्वालिटी का ले, तो अच्छी क्वालिटी के लिए सरकार को जो फार्मर्स हैं उनको क्या कहते हैं सब्सिडी प्रोवाइड करनी चाहिए। जो भी सीड्स वो प्रोवाइड कर रहे हैं, H Y V seeds, fertilisers हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, ये सारी चीज़ें सब्सिडीज़ पे कहते हैं गवर्नमेंट को फार्मर्स को देने चाहिए और पूरी इरिगेशन फैसिलिटीज़ देनी चाहिए ताकि फार्मर जो है कम प्राइस में कहते हैं अच्छी क्रॉप उगाए। अच्छी क्रॉप उगाएगा तो आपको अच्छी चीज़ें, अच्छा फूड ग्रेन सरकार को मिलेगा और उससे जो सारी प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी कि हर किसी को अच्छा मिला। मैल प्रैक्टिस तो मैम हर फील्ड में है, नकली चीज़ तो आपकी दवाइयों में भी नकली चीज़ें मिल रही हैं, वो सब चीज़ उसमें तो गवर्नमेंट ही कंट्रोल करेगी और गवर्नमेंट बहुत अच्छा कर भी रही है क्योंकि हमारे जो फार्मर भाई हैं वो बहुत अच्छा प्रोडक्शन कर रहे हैं कुछ लिमिट लिमिटेड स्टेट्स में। और बफर स्टॉक का जो हम बात करते हैं, बार बार कहते हैं बफर स्टॉक जो गवर्नमेंट रखती है अपने पास, अगर हम देखेंगे NCERT बुक में तो इसका जो लेवल है, इसका लेवल जो है गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा रखती है as compare to the standard one. अब स्टैंडर्ड वन से कभी-कभी कहते हैं कि ज़्यादा नहीं रखना चाहिए जो हमारी NCERT बुक में लिखा हुआ है। क्यों नहीं रखना चाहिए? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एक तो मेंटेनेंस का बहुत बड़ा इशू होता है कि आप जो फूड ग्रेन्स रख रहे हैं अपनी ग्रेनरीज में, चूहे कभी खा जाएंगे उसको, उसमें बहुत सारे कीड़े लग सकते हैं, उसका उसको रखने का बहुत बड़ा वे, बिग बिग वे हाउसेज चाहिए, उसको मेंटेनेंस का बहुत ज़्यादा खर्चा सरकार का बढ़ जाता है। तो जितना गवर्नमेंट को चाहिए उतना ही गवर्नमेंट को बफर स्टॉक लेना चाहिए।
ओके, तो यहाँ पर मैम ने बहुत अच्छी बात बताई है आप सभी को भी कि देखिए फूड हम रख रहे हैं जो लोगों को देना है, लेकिन गवर्नमेंट को ये भी देखना चाहिए कि वो लिमिटेड रहे और वो उतना रहे कि लोगों की ज़रूरत पूरी हो सके, क्योंकि वो ख़राब होने के भी उसमें काफ़ी चांसेस हो जाते हैं जो सिर्फ और सिर्फ वेस्ट होते हैं। तो आज के सत्र में हमने यहाँ पर जाना Food Security के बारे में और साथ ही एफसीआई और ऐसे ही कई और टर्म्स के बारे में, और आशा है कि बच्चों आप लोगों को भी ये सारे टॉपिक क्लियर ज़रूर हुए होंगे। हमारे एक्सपर्ट ने आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। तो चलिए बिना किसी देरी के पहले हम मैम का धन्यवाद कर लेंगे हमारे साथ इस सत्र में जुड़ने के लिए। तो मैम बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद, थैंक यू.
तो इसके बाद हम साथ ही आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इससे कुछ ही देर बाद हमारे और भी प्रोग्राम जो हैं वो आप देख सकते हैं। तो आपको बताना चाहूँगी कि 3 से लेकर के 3:30 आप इंग्लिश का प्रोग्राम देख सकते हैं द ट्रीज़। उसके बाद 3:30 से 4 आप क्लास टेंथ का प्रोग्राम आने वाला है साइंस का कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स। फिर 4 से 5 हमारा ऑनलाइन ट्रेनिंग का आज डे 5 होगा, जिसमें हम बात करेंगे बाइटेबल का उपयोग करके आप एनिमेशन किस तरीके से बना सकते हैं। और लास्ट में 5 से 5:30 हमारा सहयोग का सत्र आता है, जहां हम आपके वेल, मेंटल वेलबींग के ऊपर बात करते हैं। तो ये सभी सत्र ज-, देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और साथ ही आपको लाइव प्लेट भी हमारे चैनल पर दिख रही होगी इस बार। तो ये सारे हमारे सत्र हैं जिसके बारे में हमने आपको बताया। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए।